हेलो बच्चों, very very good morning to all of you. तो कैसे हैं आप लोग? बहुत अच्छे। तो ये आपका छोटा सा प्यारा सा यूट्यूब चैनल Sharda Classes पर आप सभी बच्चों का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत भी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आज हम आपके बीच Chemistry का एक टॉपिक लेके आए हैं। टॉपिक नहीं, Chemistry का एक चैप्टर ही पूरा लेके आया गया है। और ये चैप्टर के साथ साथ आपको पूरा चैप्टर तो रिवाइज हम करवाएंगे ही, प्लस आपको प्रीवियस ईयर का बहुत सारे क्वेश्चन जो पूछे गए हैं, कैसे कैसे क्वेश्चंस किस तरीका से पूछा जाएगा। तो इतना तो श्योर है कि आज के पूरे लेक्चर के बाद, यानी इस पूरे एपिसोड के बाद आपको इस चैप्टर संबंधित कोई समस्या नहीं आना चाहिए, चाहे वो क्वेश्चन एक नंबर का हो, दो नंबर का हो, तीन नंबर का हो। तो आज जो चैप्टर हम आपके बीच लेके आए हैं वो आपका Chemistry का electrochemistry चैप्टर है, यानी पूरे चैप्टर को हम रिवाइज करवाएंगे, विद्युत्-रसायन को रिवाइज करवाया जाएगा। इसमें आपको क्वेश्चन सारे के सारे क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव लाए गए हैं, लेकिन ये ऑब्जेक्टिव आपको सब्जेक्टिव पर भारी पड़ने वाला है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव में ही क्वेश्चन सब एक से एक क्वेश्चन लाया गया है। इसमें आपको केमिकल रिएक्शन बहुत ही अच्छा चैप्टर है, तो केमिकल रिएक्शंस के भी क्वेश्चंस अच्छे अच्छे क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। यानी आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चंस होगा, न्यूमेरिकल्स भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस इसमें लिए गए हैं। कुछ कॉन्सेप्ट का भी क्वेश्चंस लिया गया है जो डायरेक्ट आपके कॉन्सेप्ट से बनेगा, ठीक है। डायरेक्ट आप कॉन्सेप्ट लगाइए, कॉन्सेप्ट लगाइएगा। तो ऐसे बहुत टाइप के क्वेश्चंस का कॉम्बिनेशन लेके हम आपके बीच उपस्थित है। और इस चैप्टर से रिलेटेड जितना पूछा गया क्वेश्चंस है, पूछा गया जितना भी प्रश्न आपको होगा इस चैप्टर से संबंधित एक एक क्वेश्चन चुन चुन के बोर्ड एग्जामिनेशन का हम आपके बीच लेके उपस्थित है। तो आपको ये बीट नहीं करना है, लेकिन बीट नहीं करने से पहले जो सबसे जरूरी काम है, जिसको बीट नहीं करना है, वो आपको सब्सक्रिप्शन बटन पे जाके पहले सब्सक्राइब कर लेना है। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, खराब लगे डिसलाइक कीजिए, ठीक है। और कहीं कोई प्रॉब्लम हो तो आपको कमेंट करके ज़रूर बताना चाहिए। और उसके बाद भी अगर आपको समस्या कहीं लगता है तो उस समस्या का समाधान आज ही ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना समय गंवाए। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन बहुत ही छोटा सा प्यारा सा बेहतरीन क्वेश्चन क्या कहता है, the best way to protect iron from rusting. घरेलू यूज का है, लोहे को जंग लगने से बचाने का सबसे अच्छा तरीका कौन है?
तरीका बहुत है बेटा, बहुत सारे तरीका है जिससे हम बचा सकते हैं। जैसे लोहा को बचा कैसे सकते हैं, तो वाइलिंग करके। वाइलिंग करना मतलब क्या, तेल लगा देना, लोहा के ऊपर तेल का लेप, लेप चढ़ा देना, ठीक है। लोहा को और कैसे बचा सकते हैं, तो पेंटिंग करके, पेंट करके, नहीं क्या करके, तो पेंट करके भी बचाया जा सकता है। लोहा को और भी जंग लगने से बचाने का तरीका क्या है, तो ग्रीसिंग करके, यानी आपका ग्रीसिंग कर दीजिएगा, ग्रीस लगा दीजिएगा लोहा पर, मोबिल लगा दीजिएगा लोहा पर, तेल लगा दीजिएगा लोहा पर, पेंट कर दीजिएगा लोहा को। तो ये सब ऐसे तरीका है जो आपको लोहा को डायरेक्ट नमी युक्त हवा के कांटेक्ट में आने से रोक देगा, ठीक है। जो हवा में नमी होता है वाटर वेपर के कांटेक्ट में आने से रोक देगा, और जैसे ही रोकेगा तो F E two O three X H two O का फॉर्मेशन, जो रस्ट का सूत्र होता है जंग का, पूछता है वो भी आपको, F E two O three और एक्स एच टू ओ यानी वाटर का कोई भी मोल हो सकता है, ये आपका जंग का सूत्र है, ठीक है। तो इस ये बनने से आपको रोकेगा, ठीक है, यानी इस जंग लगने से रोकेगा। तो ये सब तो तरीका हमारे पास है ही। मैंने इसके बाद भी इलेक्ट्रोप्लेटिंग मेथड, गैल्वेनाइजेशन मेथड, ये सब तरीका भी पढ़े हैं। इलेक्ट्रोप्लेटिंग आपको पता होना चाहिए कि सोना कम रिएक्टिव होता है, सोना क्या होता है, कम रिएक्टिव होता है, तो लोहा के ऊपर सोना का परत चढ़ा दे, लेकिन इतनी एबिलिटी और इतनी कैपेसिटी तो सब में है नहीं, हम में आप में नहीं है कि अब लोहा पर सोना का परत चढ़ा के ग्रिल लगा दे, चोर डकैत आएगा ग्रिले उठा के लेके भाग जाएगा, नहीं, तो ये सब संभव नहीं है। लेकिन बहुत सारे तरीका ऐसे भी है। तो एक हमारे पास और भी तरीका है जिसको हम लोग कैथोडिक प्रोडक्शन कहते हैं, प्रोटेक्शन कहते हैं, कैथोडिक, कैथोडिक परिरक्षण कहते हैं। क्या कहते हैं, परिरक्षण, परिरक्षण यानी कैथोडिक प्रोडक्शन एक तरीका होता है, कैथोडिक प्रोटेक्शन है एक ऐसा विधि है जिसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, लोहा को जंग लगने से बचा सकते हैं। ये कैथोडिक प्रोडक्शन एक ऐसा विधि है जिससे क्या किया जाता है, लोहा में जंग लगने से बचाया जा सकता है। इस विधि में हम क्या करते हैं कि एफई को, एफई को क्या करते हैं, अटैच करवा देते हैं, या एफई को क्या करते हैं, अटैच कर देते हैं किससे, टू जेड एन से। किससे अटैच कर देंगे, तो एफई को हम लोग किससे अटैच कर सकते हैं, तो एफई को जेड एन से और एम जी से भी अटैच कर सकते हैं, ठीक है। जिंक और मैग्नीशियम से क्या करेंगे, अटैच कर देंगे। यानी कहने का मतलब यह है कि जो एफई आपका है तो एफई से ज्यादा रिएक्टिव जो होगा, तो एफई से ज्यादा रिएक्टिव आपका जिंक है, एफई से ज्यादा रिएक्टिव आपका मैग्नीशियम है।
ठीक है। तो लोहा के ऊपर क्या करेंगे कि लोहा के ऊपर जिंक का या मैग्नीशियम के या इसके कांटेक्ट में इसको ला देंगे, तो जैसे ही ये कांटेक्ट में आएगा तो उसके बाद जब मॉइस्ट एयर आएगा तो उस मॉइस्ट एयर का रिएक्शन किसके साथ होगा, तो सैक्रिफिकेशन यानी बलिदान पहले कौन देगा, तो यानी लोहा के गार्ड के रूप में, जैसे आप बॉडीगार्ड रखते हैं, आप नहीं यानी बहुत सारे मंत्रिमंडल के लोग जिनको बहुत सारा डर लगता है क्योंकि पब्लिक ही चुन के वहां भेजता है, तो वो लोग बॉडीगार्ड रखते हैं, तो पहले वो मरता है उसके बाद मंत्री तक पहुंचती है बात। या हम बॉडीगार्ड रखते हैं तो पहले बॉडीगार्ड हमारा संरक्षक मारा जाता है तब हम तक पहुंचता है। तो यहाँ पर भी सैक्रिफिकेशन का काम जो करेगा, इलेक्ट्रॉन देने का काम जो करेगा, ऑक्सीडेशन जो होगा यहाँ पर, रिडॉक्स रिएक्शन जो यहाँ पर देखने को मिलेगा, उसमें आपको पहले जिंक और मैग्नीशियम भाग लेगा, ठीक है, और आपका लोहा सुरक्षित रह जाएगा। तो बहुत ही अच्छा तरीका होता है मेकिंग आयरन को क्या बना देना है, कैथोडिक नेचर का बना दीजिएगा, और जैसे ही कैथोडिक नेचर का बना दीजिएगा तो आयरन जंग लगने से बच सकता है। तो मैंने बहुत सारा तरीका बताया, तेल लगा के, पेंट करके, ग्रीसिंग करके, नहीं, ये रस्ट का सूत्र हो गया। कैथोडिक परिरक्षण एक तरीका था जिसमें हमने लोहा को अटैच करवा दिया जिंक के साथ, मैग्नीशियम के साथ, और वो ज़्यादा रिएक्टिव होता है, पहले वो रिएक्ट करेगा और इसको सुरक्षा प्रदान करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, और ये भी क्वेश्चन बेटा आपको पूछा गया था 2021 bseb का पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन भी देखिए, मैंने पहले बोला है कि सारा पूछा हुआ क्वेश्चन कलेक्ट करके लाए हैं, और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन है जो संभावना है कि आपको पूछेगा, अच्छा अच्छा टॉपिक का, वो भी हमने कलेक्ट करके आपके लिए लेके आया है। अब क्या कहता है कि bseb 2021 का एक और क्वेश्चन है, इससे अच्छा क्वेश्चन उठता है बेटा, हम पढ़ा देंगे तो आपको इलेक्ट्रोस्टेट में भी, इलेक्ट्रिक चार्ज में भी बहुत सारा कॉम्बिनेशन मिलता जुलता टॉपिक, यानी बहुत सारे कॉन्सेप्ट बेसिक उसका भी इसमें हेल्पफुल होता है या इसका वहां हेल्पफुल होता है। क्या कहता है, the electromotive force EMF of the cell for the cell reaction at equilibrium state is, ठीक है। अब कहता है कि संतुलन अवस्था में सेल प्रतिक्रिया के लिए सेल का इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स क्या होता है, ईएमएफ। ईएमएफ एक्चुअल में क्या होता है वो आप जानते होंगे। इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स जो होता है वो आपका पोटेंशियल डिफरेंस होता है, यानी दोनों सेल के बीच, यानी दो इलेक्ट्रोड जो होता है कैथोड और एनोड, दोनों इलेक्ट्रोड के बीच के पोटेंशियल डिफरेंस को ही एक्चुअल में क्या कहा जाता है, ईएमएफ। वास्तव में हम लोग क्या बोलते हैं, ईएमएफ बोलते हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है कि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स जो होगा सेल रिएक्शन का जब इक्विलिब्रियम स्टेट में होगा तब क्या होगा, वो आपसे पूछा जा रहा है। तो बेटा एक फॉर्मूला आप जानते होंगे या आपने पढ़ा होगा कि डेल जी नॉट जो होता है वो किसके बराबर होता है, तो minus N F E naught के बराबर होता है, एन एफ ई नॉट के बराबर होता है। जहां पर डेल जी नॉट जो होता है वो गिब्स फ्री एनर्जी होता है, यह आपका गिब्स मुक्त ऊर्जा होता है। ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर्ड होते हैं, ठीक है, जिसको एन फैक्टर भी कहा जाता है। कितने इलेक्ट्रॉन रिएक्शन होने के दौरान कितना इलेक्ट्रॉन इधर से उधर जा रहा है या उधर से इधर आ रहा है, उसका संख्या होगी। ये माइकल फैराडे का चार्ज है F nine six five double zero coulomb, और ई नॉट जो आपका दिया गया है वो स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल है, मानक सेल विभव जो वोल्ट में मापते हैं वो आपको दिया गया है। और आपका जब इक्विलिब्रियम पोजीशन पर होगा, जैसे ही एट इक्विलिब्रियम पर जाएगा यानी साम्य अवस्था में जाएगा, तो वहां पर आपका ई नॉट का जो मान हो जाता है वो जीरो हो जाता है। ई नॉट का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जब ई नॉट का मान जीरो हो जाएगा तो यहां पर ई नॉट के वैल्यू को डाल दीजिएगा जीरो, तो डेल जी नॉट जो गिब्स फ्री एनर्जी होगा वो जीरो होगा। और किसी भी केमिकल रिएक्शन को होने के लिए डेल जी नॉट का मान क्या होना चाहिए, लेस देन जीरो होना चाहिए। और यहाँ आ कितना रहा है, जीरो आ रहा है। इट मीन्स कहने का मतलब है कि ये केमिकल रिएक्शन नहीं होगा और आपका जो ईएमएफ आएगा वो ईएमएफ किसके बराबर आएगा, तो जीरो के बराबर आएगा। तो ये एक तरीका था जिससे मैंने आपको इसको समझाया। एक और तरीका मैं आपको बताता हूं ताकि आपका कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाए। एक और तरीका आप ध्यान से देखिएगा कि इक्विलिब्रियम स्टेट में क्या होगा। जैसे मान लीजिए कि हम एक रिएक्शन लेते हैं, कोई रिवर्सेबल रिएक्शन हमने लिया, कोई रिएक्टेंट्स आपके सामने हम ए ले रहे हैं, ठीक है। इस ए को क्या किए, रिएक्शन करवाए तो A N A plus N हो गया। प्लस एन यानी क्या, प्लस का मतलब देना होता है, और देगा और लेगा तो किसको, इलेक्ट्रॉन को दे सकता है या इलेक्ट्रॉन को ले सकता है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन न्यूक्लियस में फिक्स होते हैं। तो यहाँ प्लस एन लिखे यानी कि एन दे रहा है, तो किसको दे रहा है, तो इलेक्ट्रॉन को। प्लस का मतलब देना, इसका मतलब एन इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकल रहा है। तो according to Nernst equation, according to Nernst equation, कौन सा इक्वेशन, नर्स्ट इक्वेशन, यानी नर्स्ट के समीकरण के अनुसार, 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 ठीक है। तो नर्स्ट आपका समीकरण क्या बताया था वो आपको जानकारी में होना चाहिए। तो नर्स्ट आपका क्या समीकरण दिया था, जरा उस समीकरण को याद करते हैं। तो समीकरण था कि ई जो सेल का होगा वो ई नॉट सेल का minus zero point zero five nine upon क्या आएगा, zero point zero five nine upon N log concentration of product आ बट्टा कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स, बट्टा कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। ये आपका लॉग ने आपका ये फॉर्मूला दिया था, आपको पता होना चाहिए, ठीक है।
तो ये तो नष्ट का समीकरण था। एक तरीका मैंने यहाँ समझाया है, एक तरीका ये भी है जहां से आपको समझ में आ जाना चाहिए। मैं दूसरे तरीका की ओर बढ़ रहा हूं और कोशिश करता हूं कि कहीं से कुछ छूटे नहीं, बेहतर से बेहतर कॉन्सेप्ट मिले। अब यहां पर जब पहुंच गए तो एट इक्विलिब्रियम यानी साम्य अवस्था पर क्या होगा, जो रिएक्टेंट होंगे यानी जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा, जो रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन होगा यानी जो रिएक्टेंट का रेट होगा वही प्रोडक्ट का भी रेट हो जाता है, यानी फॉरवर्ड रिएक्शन और बैकवर्ड रिएक्शन, यानी रेट जो आपके होंगे, रेट जो होगा आपका किसका, रिएक्टेंट्स का, रिएक्टेंट्स यानी प्रतिफल का जो आपका रेट होगा वो आपके बराबर हो जाएंगे किसके रेट के, तो रिएक्टेंट्स के जो रेट होंगे, जो रिएक्टेंट्स का, यानी रिएक्टेंट्स कहने का मतलब ये है, रिएक्टेंट्स कहते हैं, यहाँ पर प्रोडक्ट होगा, वहाँ रिएक्टेंट्स मैंने लिख दिया है। अब इसके बाद यहाँ पर प्रोडक्ट होगा, तो जो आपका रेट दिखाई दिया यानी प्रतिफल का जो रेट होगा वही रेट आपका अभिकारक का हो जाएगा। वही रेट किसका हो जाएगा, तो अभिकारक का हो जाएगा। तो अभिकारक जिस रेट से प्रतिफल में चेंज करेगा, यानी ए जिस रेट से A N plus N E में चेंज करेगा, A plus N plus N E में चेंज करेगा, उसी रेट से ए प्लस एन भी किस में, तो रिएक्शन जितना इधर से इधर आएगा फिर उतना ही इधर से इधर चला जाएगा, यानी न इधर से इधर आएगा और न इधर से इधर आएगा, यानी आपको एक ऐसा सिचुएशन देखने को मिलेगा कि रिएक्शन आपका रुक जाएगा। तो चेंज इन कंसंट्रेशन जो हो जाएगा वो आपके जीरो के बराबर हो जाएंगे, यानी सांद्रण में परिवर्तन जो होगा, सांद्रण में परिवर्तन आपका शून्य हो जाएगा। सांद्रण में परिवर्तन, परिवर्तन क्या हो जाएगा, तो शून्य हो जाएगा। चेंज इन कंसंट्रेशन क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। सांद्रण में परिवर्तन आपका शून्य हो जाएगा। और सांद्रण में परिवर्तन जब शून्य हो जाएगा तो ई नॉट जो सेल का है वो किस पर डिपेंड करता है, तो कंसंट्रेशन पर डिपेंड करता है। तो कंसंट्रेशन आपका क्या हो गया, शून्य हो गया, यानी चेंज इन कंसंट्रेशन जो है वो आपका जीरो आ गया। ईएमएफ सेल का किस पर डिपेंड किया, कंसंट्रेशन पर। तो आपका ईएमएफ किस पर निर्भर करता है, तो ईएमएफ आपका निर्भर करता है किस पर, निर्भर करता है सांद्रण पर। किस पर निर्भर करता है, तो सांद्रण पर निर्भर करता है। और यहाँ पर सांद्रण क्या आ रहा है, सांद्रण में परिवर्तन शून्य आ रहा है, इसीलिए आपका जो ईएमएफ हो जाएगा सेल का वो किसके बराबर हो जाएगा, शून्य के बराबर हो जाएगा। तो दोनों तरीका से मैंने आपको दिखा दिया कि इसका वैल्यू शून्य आएगा, ठीक है। तो एक नष्ट का समीकरण लेके पूरा एक्सप्लेन करके दिखा दिए और एक आपको डायरेक्ट हम फार्मूला डेल जी नॉट, यहाँ ये गिब्स फ्री एनर्जी है, ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो लेता और देता है वो है, एफ आपका माइकल फैराडे का चार्ज है उनके द्वारा nine six five double zero coulomb, और ई आपका स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है यानी मानक इलेक्ट्रोड विभव जो वोल्ट में दिया गया है सो है, ठीक है। क्लियर हो गया। लेकिन अभी तक आप लोग क्लियर नहीं किए हैं, बिल्कुल क्लियर कीजिए। बटन को दबाओ यार, बटन को दबाना जरूरी है, बहुत कुछ आगे आने वाला है। अब कहता है कि एल थ्री प्लस के एक मोल को एल में परिवर्तित करने में कितना चार्ज, How much charge is required for the reduction of, यानी एक मोल आपका दिया गया। क्वेश्चन में क्या है कि आपका ए एल थ्री प्लस को क्या किया गया है, रिड्यूस करवाया गया। तो ए एल थ्री प्लस को रिड्यूस कब करवाएंगे, यानी ये तीन इलेक्ट्रॉन, ए एल थ्री प्लस कहने का मतलब कि एल्युमिनियम तीन इलेक्ट्रॉन दे चुका है, एल्युमिनियम तीन इलेक्ट्रॉन दे चुका है तो उसको फिर से एल्युमिनियम के रूप में लाना है। तो जो तीन इलेक्ट्रॉन वो दिया है ना, वो तीन इलेक्ट्रॉन फिर वापस उसको हम दे देंगे। तो तीन इलेक्ट्रॉन दे दिए तो किसमें बदल गया, ए एल में बदल गया। अब जरा आप ध्यान से देखिएगा कि ये एक मोल क्वेश्चन में कह रहा है, ये एक है, अब कर दिए तो इसको एक मोल ए एल थ्री प्लस को एक मोल एल्युमिनियम में परिवर्तित होने के लिए कितने चार्ज की आवश्यकता हुआ, तो यहाँ पर तीन मोल इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता हुई। तीन मोल इलेक्ट्रॉन, कितने मोल, तो तीन मोल इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता हुआ। तो एक मोल इलेक्ट्रॉन जो होता है उसका चार्ज कितना होता है, तो एक फैराडे के बराबर होता है, ठीक है। तो तीन मोल इलेक्ट्रॉन अगर हो जाएगा तो उस पर चार्ज कितना हो जाएगा, तीन फैराडे हो जाएगा। और एक फैराडे का मान कितना होता है, nine six five double zero coulomb. तीन फैराडे जब हो जाएगा तो ये डबल जीरो नौ पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा, उसके बाद तीन छः अठारह एक उन्नीस हो गया, नौ तीन सत्ताईस एक अट्ठाईस हो गया, इतना आ गया। अब इसको लगभग आप लिखेंगे तो two point nine into ten to the power five लिख सकते हैं, या फिर इसी को three into ten to the power five approximate मान आप लिख सकते हैं। तो कितना चार्ज लगा, एक मोल एल्युमिनियम ए एल थ्री प्लस को, एक मोल ए एल थ्री प्लस को एक मोल ए एल में परिवर्तित करने के लिए कितने चार्ज की आवश्यकता हुई, तो three into ten to the power five coulomb charge की आवश्यकता हुई है। तो यही आपसे पूछ रहा था कि कूलम में कितना चार्ज लगेगा, तो आपका three into ten to the power five यानी A is the correct option. तो ये भी आपका न्यूमेरिकल टाइप का रिएक्शन भी था, कैलकुलेशन भी था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, समझ में आ गया। तो यूनिटी मेथड ऐसे ही आप भी बनाइएगा तो सब क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ए बी और सी के मानक कमी संभावित मूल्य आपका इतना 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 दिया हुआ है, ठीक है। क्रमशः उनकी शक्ति कम करने की, यानी स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल जो आपका है वो ए का, बी का और सी का दिया हुआ है। तो ए का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल आपका कितना दिया हुआ है, तो प्लस में जीरो पॉइंट सिक्स एट दिया हुआ है। बी का कितना दिया हुआ है रिडक्शन पोटेंशियल, तो माइनस में आपका टू पॉइंट फाइव जीरो वोल्ट, सब वोल्ट है। और सी का कितना दिया हुआ है, तो minus zero point five zero, minus zero point five zero volt दिया हुआ है। अब आपसे रिडक्शन पोटेंशियल का ऑर्डर पूछ रहा है, तो बेटा रिडक्शन पोटेंशियल का जो ऑर्डर होता है वो आपके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, किसके, तो रिड्यूसिंग पावर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। यानी आपका अवकर्णित विभव का, अवकर्णित, अवकर्णित विभव आपका जब होगा, यानी रिडक्शन पोटेंशियल जो आपका होगा, रिडक्शन पोटेंशियल अगर घटता है, ठीक है, रिडक्शन पोटेंशियल अगर बढ़ता है तो रिड्यूसिंग पावर भी बढ़ेगा। रिड्यूसिंग पावर क्या होगा? रिड्यूसिंग पावर जो होगा यानी अवकर्णित शक्ति जो होंगे वो आपके बढ़ेंगे। अवकर्णित शक्ति क्या होगा? बढ़ेगा, क्योंकि ऑक्सीडाइजिंग पावर जो होगा, ऑक्सीडाइज करने की क्षमता इसका बढ़ जाता है। नहीं, अपने आप को ऑक्सीडाइज करने की क्षमता बढ़ जाएगा तो वो दूसरे को बहुत अच्छी तरह से रिड्यूस करवा सकता है। तो वही आपसे पूछ रहा था कि रिड्यूसिंग पावर क्या होगा। तो इन सभी में जब रिडक्शन होगा तो रिडक्शन में निगेटिव में वैल्यू ज्यादा प्रीफर करता है, तो जो वैल्यू जितना ज्यादा निगेटिव में होगा वो मैक्सिमम मान होगा। तो इसमें रिडक्शन वैल्यू सबसे ज्यादा किसका है? तो बी का है। तो बी का रिड्यूसिंग पावर आपका ज्यादा होगा। बी का क्या होगा? रिड्यूसिंग पावर ज्यादा होगा। उसके बाद किसका है? तो सी का है। निगेटिव में लेंगे क्योंकि निगेटिव में रिडक्शन वैल्यू निगेटिव में लेंगे, तो उसके बाद किसका है? क्योंकि ऐसे वैल्यू देखिएगा तो आपको इसका प्लस में ज्यादा दिखाई देगा। तो निगेटिव में जिसका मान ज्यादा होगा इट मीन्स कि रिडक्शन पोटेंशियल उसका ज्यादा है, रिडक्शन विभव जो है वो उसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल जो है वो उसका ज्यादा है। निगेटिव में वैल्यू ज्यादा होना चाहिए, तो वो ज्यादा होगा तो रिड्यूसिंग पावर ज्यादा होगा। तो बी वाला का ज्यादा, उसके बाद किसका है? सी वाला का, और उसके बाद किसका है? तो आपका ए वाला का है। तो ये कौन सा ऑप्शन से टकरा रहा है वो आपको देखा, ठीक है, बी सी डी, यानी क्या D is the correct option. कौन सा ऑप्शन होगा? D is the correct option. B का सबसे ज्यादा, उससे कम सी का, और उससे कम ए का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन जरा ध्यान से देखिएगा, क्या है क्वेश्चन, समझ में आ रहा है? जरा पढ़ो क्वेश्चन को। क्या कहता है कि जेड एन आपका जेड एन टू प्लस में चेंज किया है, सी यू टू प्लस आपका सी यू में चेंज कर रहा है। तो ये जो जेड एन है ये सॉलिड फॉर्म में है, ये इक्वेशन करता है हाफ सेल रिएक्शन है। तो ये जेड एन टू प्लस में कब जाएगा? जब एक्वस फॉर्म में सल्फर का गोली है मुंह में रख देगा, पन्नी सही तो नहीं रिएक्शन करेगा, लेकिन उसी को पानी मिला देगा तो तुरंत औकात वो दिखा देगा अपना। और फिर कंप्लीट सेल है तो यहाँ डबल डैश डालेंगे। अब आपका कॉपर जो है C U two plus aqueous form में है, ये आपका किस में चेंज कर रहा है? तो कॉपर सॉलिड फॉर्म में चेंज कर रहा है। तो ये जो आपका सेल रिएक्शन दिया गया है, तो इधर वाला हाफ सेल रिएक्शन और इधर भी हाफ सेल रिएक्शन, ये आपका हाफ सेल रिएक्शन है, ठीक है, और ये आपका हाफ सेल रिएक्शन है। दोनों का मिला दीजिएगा तो ये हो जाएगा कंप्लीट सेल रिएक्शन। क्या हो जाएगा? पूर्ण अभिक्रिया, ठीक है, पूर्ण सेल अभिक्रिया हो जाएगा, कंप्लीट सेल रिएक्शन हो जाएगा। ये दोनों को मिलाएंगे तो क्या आ जाएगा? कंप्लीट सेल रिएक्शन आ जाएगा। क्या आ जाएगा? Complete cell reaction. तो ये जो रिएक्शन आपको लिखा गया है वो किस फॉर्म में लिखा गया है? तो ये बेटा स्टैंडर्ड सेल रिएक्शन है। कहीं ऑप्शन मानक सेल का अभिक्रिया है, यानी आपका C is the correct option. C या डी जो भी हो, यही ऑप्शन आपका करेक्ट हो। अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अब क्या कहता है, गैल्वेनिक सेल में एनोड होता है, यानी ये गैल्वेनिक सेल जो होगा उसमें एनोड आपका निगेटिव होगा, पॉजिटिव होगा, वही आपसे पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले तो हम लोग को ये जानना चाहिए कि गैल्वेनिक सेल होता क्या है, गैल्वेनिक सेल क्या होता है वो आपको जानना चाहिए। तो गैल्वेनिक सेल जो है, ठीक है, गैल्वेनिक सेल में, गैल्वेनिक सेल जो हमारा है, इस गैल्वेनिक सेल में जो आपका एनोड होता है वो एनोड बेटा निगेटिव होता है। एनोड हमारा क्या होता है, तो निगेटिव होता है, ठीक है। और कैथोड क्या होते हैं, वो आपके पॉजिटिव होते हैं। कैथोड क्या होता है, पॉजिटिव होता है। एनोड निगेटिव होगा, कैथोड पॉजिटिव होगा। एनोड जो होगा वो इलेक्ट्रॉन देने का काम करेगा, इलेक्ट्रॉन देने का काम करता है, इलेक्ट्रॉन देने का काम करता है, ठीक है। और ये जो होता है वो इलेक्ट्रॉन लेने का काम करता है। क्या करता है, लेने का काम करता है, लेने का काम करता है। ये इलेक्ट्रॉन लेता है क्योंकि ये पॉजिटिव होता है, निगेटिव इसको चाहिए, अट्रैक्ट करेगा। और ये आपका निगेटिव होता है, वो इलेक्ट्रॉन देने का काम करता है। क्या करता है, तो एक इलेक्ट्रॉन देगा। तो आपसे पूछ क्या रहा था कि गैल्वेनिक सेल में एनोड आपका क्या होगा, तो निगेटिव इलेक्ट्रोड होगा। एनोड और कैथोड दो इलेक्ट्रोड होते हैं, ठीक है, जिसमें एनोड आपका गैल्वेनिक सेल में निगेटिव होता है और आपका कैथोड जो होता है वो आपका पॉजिटिव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, एक फैराडे बिजली यानी वन फैराडे जो होता है, फैराडे आपका चार्ज का सबसे बड़ा यूनिट होता है और जिसका मान nine six five double zero coulomb के बराबर होता है। लगभग ये लगभग मान होता है और इसका वैल्यू आपका nine six four eight four coulomb आपका बुक लिखता है, एग्जैक्ट लगभग ये होता है। और ये राउंड फिगर में आपका nine six five double zero coulomb होता है। तो कितने कूलम के बराबर हो गया, तो nine six five double zero coulomb के बराबर हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्या कहता है, L I C L, N A C L, K C L के समतुल्य चालक अनंत तनुता का सही क्रम है, ठीक है। यानी <laughs> जब इसको एल आई सी एल को, एन ए सी एल को और के सी एल को इनफाइनाइट लेवल पर डाइल्यूट करवा देते हैं, तब इसका कंडक्टेंस जो होगा वो कंडक्टेंस किसका ज्यादा होगा, वही आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, जरा आप ध्यान से देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि ग्रुप वन का मेटल है आपका लिथियम, सोडियम और पोटेशियम, ग्रुप वन का मेटल है। ऊपर से नीचे जाइएगा तो आपको पता होगा कि इसका एटॉमिक नंबर आपका तीन होता है, इसका एटॉमिक नंबर आपका ग्यारह होता है, इसका एटॉमिक नंबर उन्नीस होता है। यानी एक एक कक्षा बढ़ेगा, इसमें एक ऑर्बिट दो ऑर्बिट होंगे, इसमें तीन होगा और इसमें चार होगा। ऑर्बिट बढ़ेगा तो ऊपर से नीचे जाने पर साइज आपका बढ़ेगा, साइज क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। साइज आपका क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। आकार आपका बढ़ेगा, आकार बढ़ेगा, आकार क्या होगा, बढ़ेगा। आकार बढ़ेगा तो जैसे ही आपने क्या किया कि एनायंस के फॉर्म में लीजिएगा L I plus, Na प्लस और K प्लस आप कर दीजिएगा। तो इसमें आपका सबसे बड़ा साइज किसका, तो पोटेशियम का, फिर सोडियम का, फिर आपका किसका हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा। कैसे वो भी मैं दिखाता हूं। इसमें आपका एक इलेक्ट्रॉन दे दिया तो दो इलेक्ट्रॉन बचा, तो दो इलेक्ट्रॉन पहला कक्षा में होगा, ये न्यूक्लियस, ये इसका साइज। इसमें आपका क्या हो जाएगा, तो आठ है दस इलेक्ट्रॉन होगा, तो पहला, पहला में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरा में आठ इलेक्ट्रॉन। आ इसमें इसका जो साइज हो जाएगा, ये पहला कक्षा, दूसरा कक्षा और तीसरा कक्षा। तो साइज किसका बड़ा हो गया, तो आपका पोटेशियम के प्लस का बड़ा हो गया, Na प्लस का उससे छोटा हो गया, Li प्लस का उससे छोटा हो गया। अब क्या करवाएंगे कि इन तीनों का रिएक्शन हम हाइड्रोजन के साथ करवा दें, यानी किसी भी हैलोजन के साथ आप, आप अगर करवाइएगा तो इसका उल्टा हो जाएगा। जैसे ही LiCl को हैलोजन के साथ, क्लोरीन के साथ, ब्रोमीन के साथ आप मिला दीजिएगा, तो जैसे ही हम क्या करते हैं कि इन तीनों को हाइड्रेशन करवाते हैं, हाइड्रेशन करवाएंगे केटायन का, जैसे ही आपका, तो due to hydration of cation radii order उल्टा हो जाता है। यानी क्या, इसके बाद जब इसे केटायन के साथ, केटायन के साथ हाइड्रोजेनेट करवाया जाता है, यानी due to hydration of cation its radii is inverted, यानी इसका रेडियाई क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। जैसे ही इसको क्या कीजिएगा, केटायन के साथ मिलाइएगा, किसके साथ, केटायन के साथ इसको मिलाएगा तो इसका रेडियाई पलट जाएगा, यानी रेडियाई क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। तो रेडियाई जब उल्टा हो जाएगा इसका मतलब आपको क्या हो जाएगा वो मैं आपको समझाता हूं कि जैसे ही आप इस केटायन के साथ इसको ले जाएंगे तो इसका रेडियाई आपका उल्टा हो जाएगा। हाइड्रेशन करवाएंगे तब, तब आपका क्या हो जाएगा कि Li प्लस जो है वो पहले छोटा था, अब ये बड़ा हो जाएगा, Na प्लस उससे छोटा हो जाएगा और K प्लस उससे छोटा हो जाएगा। ये कब होगा, जब हम हाइड्रेशन करवा देंगे किसके साथ, केटायन के साथ हाइड्रेट करवाएंगे तब ऐसी स्थिति आ जाएगी, ठीक है। और कंडक्टेंस जो हमारा होता है, जो कंडक्टेंस हमारा होता है यानी चालकत्व जो हमारा होता है, वो चालकत्व क्या होता है, तो वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल रेडियाई के होता है, यानी त्रिज्या का, त्रिज्या का क्या होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो यानी त्रिज्या बढ़ेगा तो जिसका त्रिज्या ज्यादा होगा उसका कंडक्टेंस कम होगा, तो कंडक्टिविटी ऑर्डर क्या आ जाएगा, तो जस्ट इसका उल्टा आ जाएगा। यानी KCl आपका छोटा है तो KCl का कंडक्टिविटी ज्यादा हो जाएगा, NaCl का उससे कम हो जाएगा और उससे कम LiCl का हो जाएगा। यानी कौन सा ऑर्डर होगा, तो आपका KCl, यानी आपका B is the correct order. ठीक है, तो समझ में आ गया होगा कि आपका कहानी क्या होना चाहिए। ठीक है, तो मैंने एक एक चीज तोड़ दिया। ग्रुप वन का मेटल था, साइज इंक्रीज कर रहा था, कैसे कैसे वो दिखा दिए, हाइड्रेशन करवा दिए केटायन के साथ तो उल्टा हो गया। जैसे ही हाइड्रेशन करवाए इसका, वैसे ही जिसका साइज पलट गया, जो सबसे बड़ा था, सबसे बड़ा आपका के प्लस था, सबसे छोटा के प्लस हो गया। और के प्लस जब ये सबसे छोटा हो गया तो कंडक्टेंस जो है वो आपका चालकत्व क्या होता है, रेडियाई के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो रेडियाई यानी छोटा, तो जनरली जो साइज माना गया है एटम का वो स्फेरिकल माना गया है। स्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है, यानी गोलार्ध माना गया है, गोल माना गया है, तो गोला का वॉल्यूम फोर बटा three pi R cube. Radius बढ़ेगा क्योंकि पाई आर क्यू, तो पाई तो कांस्टेंट है, फोर बटा थ्री भी कांस्टेंट है, आर पर डिपेंड किया तो इसका जस्ट उल्टा हो गया, तो केसीएल का ज्यादा, इसका कम और इसका उससे भी कम हो गया। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, जरा ध्यान से देखेगा। इतना तोड़कर एक एक चीज एक्सप्लेन करके समझाते हैं बेटा, बार बार देखो, एक भी क्वेश्चन बीट नहीं करोगे और सारा पूछा गया क्वेश्चन है। आप देख सकते हैं ये भी 2018 का एक एक क्वेश्चन आपको पूछा हुआ सब क्वेश्चन लेके आए हैं। क्या कहता है, सोडियम फ्लोराइड का एक पतला जलीय घोल इलेक्ट्रोलाइज किया जाता है, एनोड पर और कैथोड पर उत्पाद होगा। यानी आपको सोडियम क्लोराइड लिया गया है। सोडियम क्लोराइड क्या होता है, साधारण नमक। तो साधारण नमक NaCl होता है बेटा। जैसे ही आप इसको एक्वस फॉर्म में ले जाइएगा इन प्रेजेंस ऑफ वाटर, तो आपका क्या हो जाएगा, Na प्लस में टूट जाएगा और Cl माइनस में टूट जाएगा। नमक आपका किस में टूटेगा, Na प्लस और Cl माइनस में। अब आपका कहानी दो जगह है, दो तीन चीज आपको याद रखना होगा। एक चीज आप जानते होंगे, केयर वर्ड मैंने पहले भी बताया है, कैथोड पर आपका रिडक्शन होता है। कैथोड पर क्या होता है, तो रिडक्शन, अवकरण की क्रिया आपको कैथोड पर होता है। ठीक है, एक और वर्ड मैंने आपको बताया था, बार बार रिपीट करते हैं, लियोजर, यानी loss of electron oxidation, gain of electron reduction. और एक और वर्ड आपको जानना होगा, लोन। लोन मतलब क्या, ये आपका एल मतलब लेफ्ट बाएं में, ओ मतलब ऑक्सीडेशन यानी ऑक्सीकरण होता है, ठीक है, और ए मतलब एनोड और एन मतलब क्या, निगेटिव। एनोड आपका क्या होता है, निगेटिव। तो ये चीज आपको याद रहना चाहिए। तो अब आपका हो क्या रहा है, तो आपको काम पूछ किस पर रहा है, तो कैथोड पर। क्या कहता है, प्रोडक्ट एनोड और कैथोड पर क्या आएगा। तो पहले बेटा हम क्या करते हैं, केयर कैथोड पर रिडक्शन होता है तो पहले हम कैथोड का कहानी लेते हैं। तो एट कैथोड, कैथोड पर क्या घटना घटेगा जरा उस पर सोच लेते हैं। तो कैथोड पर क्या घटना घट रहा है, तो कैथोड पर क्या होगा कि ये आपका Na plus, Na plus reduction में इलेक्ट्रॉन लेता है, तो Na प्लस क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन लेकर Na में बदल जाएगा। तो कैथोड पर क्या आ गया, तो सोडियम आ गया। कैथोड पर क्या आ गया, तो सोडियम आपका कैथोड पर आ गया। ठीक है, अब क्या दिया हुआ है कि a dilute aqueous solution of sodium, अच्छा सोडियम फ्लोराइड दिया हुआ था, सोडियम फ्लोराइड था, तो आपका एक्वस फॉर्म में ले चलेंगे, एक्वस फॉर्म में ले चलेंगे, यहाँ क्लोराइड नहीं था, सोडियम फ्लोराइड NaF था, ठीक है। तो कहानी यहाँ पर चेंज कर जाएगा, ये बेटा F है, ये आपका F आ जाएगा। अब यहाँ पर कैथोड पर क्या होगा वो आपका कहानी जानना है, और एनोड पर क्या होगा वो आपका कहानी जानना है। तो दोनों कहानी जब जानिएगा कैथोड पर, तो कैथोड पर क्या होगा कि OH माइनस जो आपका था, OH माइनस जो आपका दिया गया था, वो OH माइनस आपका कैथोड पर क्या करेगा, उसका कहानी पहले जान लेते हैं कि वो OH माइनस आपका कैथोड, कैथोड पर रिडक्शन होता है ना, तो H प्लस का कहानी लेंगे। H2O को तोड़ेंगे, एक सेकेंड, इसको भी तोड़ देते हैं और H2O को भी तोड़ देते हैं। H2O को आप अगर तोड़िएगा तो ये टूट जाएगा आपका H प्लस और O2 माइनस में टूट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि ये H प्लस टू H प्लस जो है वो आपका क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन दिया हुआ है तो दो इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा और रिड्यूस होकर, रिड्यूस हो जाएगा और रिड्यूस होकर H2 में बाहर निकल जाएगा। H2 में बाहर निकल जाएगा तो यहाँ पर क्रिया किसका हुआ, तो अवकरण का क्रिया हुआ, क्योंकि इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा था, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन रिडक्शन होता है। अब इसके बाद आपका एक और कहानी किस पर, तो एट एनोड पर क्या होगा, तो एनोड पर आपके क्या मुक्त होंगे, तो बेटा आपको OH माइनस बचा हुआ है, OH माइनस आपका टूटेगा, OH माइनस क्या हो जाएगा, टूटेगा किसमें, तो O2 में H2O में, तो OH माइनस को तोड़ दो तो O2 में टूट गया, H2O में टूट गया और चार इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर हो जाएगा, फोर से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, बैलेंस कर दिए, और यहाँ पर ऑक्सीकरण की क्रिया हो गई। किसकी क्रिया हो गई, ऑक्सीकरण की क्रिया हो गई, यानी एनोड पर ऑक्सीडेशन होता है, मैंने लिखा भी है यहाँ पर लेफ्ट ऑक्सीडेशन एनोड निगेटिव, ठीक है। तो ये क्रिया हो गया। तो आपको मुक्त क्या सब हुआ, तो एक कैथोड पर O2 और कैथोड कहते हैं एनोड पर O2 और कैथोड पर H2। तो आपसे पूछ क्या रहा है, तो एनोड पर क्या हुआ, तो एनोड पर बेटा देख लो O2, इसमें है O2 तो दो जगह है, यहाँ और यहाँ दिखाई दे रहा था, ठीक है। और कैथोड पर क्या आया, तो H2, कैथोड पर यहाँ Na था। कौन सा ऑप्शन होगा, D is the correct option, D is the correct option. उम्मीद है ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, नो डाउट कि नहीं समझ में आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। फैराडे का दूसरा नियम संबंधित है। देखो बेटा फैराडे का नियम क्या कहता है, फैराडे का सेकेंड लॉ जो आपका कहता है वो क्या कहता है कि अगर समान मात्रा का, अगर समान मात्रा का वैद्युत धारा कहीं प्रवाह किया जाता है तो इलेक्ट्रोड पर जो मेटल डिपॉजिट होता है, यानी किस जो इलेक्ट्रोड पर मेटल डिपॉजिट होंगे उस डिपॉजिटेड मेटल का मास का जो रेशियो होगा वह उस धातु के तुल्यांकी भार के बराबर होगा। यानी कहने का मतलब कि इलेक्ट्रोड पर मास एम वन बटा एम टू आपका डिपॉजिट हो रहा है तो इक्विवेलेंट वेट जो एम वन का होगा ये E1 बट्टा E2 के बराबर होगा, जहां पर E1 E2 उसके इक्विवेलेंट वेट के रेशियो है और M1 M2 जो मास डिपॉजिट हो रहा है उसका रेशियो है। और ये तब का कहानी है जब समान मात्रा में वैद्युत धारा को प्रवाह करवाया जाता है। तो ये आपका फैराडे का दूसरा नियम था। तो किससे रिलेटेड हुआ? तो इक्विवेलेंट वेट से। तो equivalent weight of electrolyte is your correct answer. Next question क्या कहता है कि C U S O four विलयन से nine six five double zero coulomb विद्युत धारा निकलती है। तो C U S O four solution nine six इतना इलेक्ट्रिक करंट रिलीजेज, आपका कितना कॉपर रिलीज करेगा, वही आपसे पूछा जा रहा है। तो बेटा यहां से अगर आप तोड़ेंगे सी यू एस ओ फोर को तो आपके पास क्या आएगा, सी यू टू प्लस और S O four two minus. अब आपको करना क्या है इस रिएक्शन में कि कॉपर को प्राप्त करना। तो सी यू टू प्लस क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन को लेगा और किस में चेंज कर जाएगा, कॉपर में। ये आपका एक्वस फॉर्म में है, ये आपका सॉलिड फॉर्म में आ गया। अब जरा इसको आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर एक, यहाँ पर एक, यानी एक मोल कॉपर प्राप्त करने के लिए दो मोल इलेक्ट्रॉन आपको देना पड़ा है, दो मोल इलेक्ट्रॉन। तो एक मोल इलेक्ट्रॉन जो होगा वो एक फैराडे के बराबर होता है। तो दो मोल इलेक्ट्रॉन जो आपके होंगे वो कितना के बराबर होंगे, तो दो मोल इलेक्ट्रॉन आपका टू फैराडे के बराबर हो गया, यानी एक फैराडे nine six five double zero coulomb, यानी कितना चार्ज हो गया, तो इसका जस्ट डबल चार्ज। आपसे पूछ क्या रहा है कि from C U S O four solution nine six इतना कूलम में, तो यानी कहने का मतलब ये हुआ, अब जरा यहीं से ध्यान से देखिएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे जीरो जीरो फाइव टू जा टेन ट्वेल्व थर्टीन हो गया, और इधर नाइन टू एटीन वन नाइनटीन हो गया, इतना कूलम आपको चार्ज लगा। तो आपसे पूछ रहा है कि इतना कूलम जब देंगे, कितना कूलम, तो इतना कूलम। तो इससे ये पता चला कि जब हम कितना टू एफ यानी वन मोल इलेक्ट्रॉन इसके बराबर, यानी जब दो मोल इलेक्ट्रॉन हम दे रहे हैं तब एक कूलम कॉपर आपको मिल रहा है। दो मोल इलेक्ट्रॉन कहने का मतलब कि टू फैराडे जब हम चार्ज दे रहे हैं तब हमको एक, एक मोल आपका कॉपर मिल रहा है, ठीक है। तो आपको देना कितना है, तो एफ जब दीजिएगा तो वन बाई टू मोल आपका क्या मिल जाएगा, कॉपर मिल जाएगा। और एक मोल कॉपर का मास 63.5 होगा, तो one by two mole copper का मास 63.5 बटा टू ग्राम होगा, और इसको डिवाइड कीजिएगा तो three one point seven five gram के बराबर आएगा। है कहीं ऑप्शन? लगभग ये ऑप्शन होगा। This is your correct option. आया समझ में? आ गया समझ में कि नहीं आया? उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए बढ़ा जाए आगे, ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है वो ध्यान से देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे मजबूत ऑक्सीकारक एजेंट है? तो बेटा इसमें सबसे अच्छा ऑक्सीकारक एजेंट आपका कौन होगा? तो फ्लोरीन होगा। सबसे अच्छा ऑक्सीकारक एजेंट क्या होता है? फ्लोरीन होता है। क्यों होता है? तो इसका इलेक्ट्रो, फ्लोरीन आपका सबसे अधिक, यानी सबसे अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव तत्व होता है, सबसे अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव तत्व होता है, ठीक है, वैद्युत ऋणात्मक तत्व होता है, वैद्युत ऋणात्मक तत्व होता है, ऋणात्मक तत्व होता है, यानी सबसे इलेक्ट्रोनिगेटिव तत्व होता है। क्या? हैज मैक्सिमम इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट, ठीक है, हैज नहीं इज कर दो, इज मैक्सिमम इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट, यानी क्या, सबसे अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट क्या होता है? फ्लोरीन होता है। तो फ्लोरीन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है, यानी बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी इसका है, तो बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आपका कौन होगा? फ्लोरीन होगा, ठीक है। अपने आप को रिड्यूस करवाएगा बहुत आसानी से, तो ऑक्सीडाइज दूसरे को आसानी से करवा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन द्वितीयक कोशिका, द्वितीयक सेल होता है, सेकेंडरी सेल। तो बेटा सेकेंडरी सेल किसको कहा जाता है? वैसा सेल जो रिचार्जेबल हो, यानी आप जो यूज करते हैं मोबाइल का सेल, ठीक है, आपका रिमोट का सेल, या मैं जो माइक में यूज कर रहा हूं, मैं जो सेल यूज कर रहा हूं, बार बार इसको रिचार्ज करते हैं, यानी रिचार्जेबल हो, रीयूजेबल हो, रीयूजेबल हो, यानी बार बार हम उसको रीयूज कर सके, यानी और इसमें इस सेल में जो केमिकल रिएक्शन होता है वो रिवर्सिबल होता है। रिवर्सिबल यानी उत्क्रमणीय, उत्क्रमणीय का रासायनिक अभिक्रिया होता है, उत्क्रमणीय रासायनिक अभिक्रिया होता है। इसमें जो अभिक्रिया होता है रासायनिक अभिक्रिया होता है, ठीक है। तो ऐसे सेल को क्या कहा जाता है? तो ऐसा सेल हमारा सेकेंडरी सेल कहलाता है। प्राइमरी सेल एक बार यूज किए, खराब हुआ, फेंक दिए। सेकेंडरी सेल को बार बार हम रिचार्ज कर सकते हैं, उसके अंदर जो केमिकल्स पाए जाते हैं उसमें केमिकल रिएक्शन आपका रिवर्सेबल होता है, उसका बार बार रीयूज हम लोग करते हैं, वो आपका सेकेंडरी सेल होता है। और इसका एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं, तो लीड स्टोरेज बैटरी जो है वो आपका सेकेंडरी सेल होता है। लीड स्टोरेज बैटरी जो होगा वो आपका क्या होगा? सेकेंडरी सेल होगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है वो देखिएगा। क्या कहता है कि आधे सेल के लिए मानक इलेक्ट्रोड विभव प्र-, विभव प्रतिक्रियाएं हैं। स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आपको हाफ सेल का दिया गया है, ठीक है, और आपको ईएमएफ निकालना है सेल का। तो सेल का बेटा जब ईएमएफ आप निकालेंगे, ईएमएफ यानी ई आपका सेल का निकालेंगे, तो रिडक्शन में से ऑक्सीडेशन वाला को घटाना होगा, यानी आपका ई एफ ई आपका किस में चेंज कर रहा है, तो एफ ई टू प्लस जो है, एफ ई टू प्लस जो है वो रिड्यूस होके एफ ई में बदल रहा है, और इसमें से आपको घटाना होगा, किसका दिया हुआ है, जेड एन, तो जेड एन आपका जेड एन टू प्लस में चेंज कर रहा है, जेड एन आपका किस में चेंज कर रहा है, तो जेड एन टू प्लस में। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो ये आपका रिडक्शन हो रहा है, ये यहाँ पर क्या हो रहा है, तो अवकरण हो रहा है। फॉर्मूला लगाना भी सीखना बहुत जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है। एफ ई टू प्लस था, दो इलेक्ट्रॉन दिए हुए था और दो इलेक्ट्रॉन ले लिया, ले लिया दोनों का दोनों, तो कितना एफ ई में चेंज कर गया। यहाँ जिंक एक को नहीं दिए हुए था, ठीक है, अब इसको दो गो इलेक्ट्रॉन देना पड़ा, ये जो इलेक्ट्रॉन लिया है ना उसको जिंक दिया, तो यहाँ पर ऑक्सीकरण की क्रिया हो गई। किसकी क्रिया हो गई, तो ऑक्सीकरण की क्रिया हो गई। अब इसमें से इसको घटा दो, कहानी खत्म हो जाएगा। तो एफ ई टू प्लस का आपका दिया हुआ है कितना, तो माइनस में जीरो पॉइंट फोर वन है, और यहाँ पर आपका क्या दिया हुआ है, तो आपका ऊपर में दिया हुआ था स्टैंडर्ड सेल इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दिया हुआ था वोल्ट में, और इसका कितना दिया हुआ है, तो आपका जीरो पॉइंट सेवन सिक्स वोल्ट दिया हुआ है। अब इन दोनों को क्या कीजिए, घटा दीजिए, तो इसमें से इसको घटाइएगा तो जीरो पॉइंट थ्री फाइव वोल्ट के बराबर आएगा। है कहीं ऑप्शन प्लस में zero point three five volt, this is your answer, ठीक है। तो ऐसे आपके तो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स रिडक्शन, ई आपका हाफ सेल का जो वैल्यू दिया गया है स्टैंडर्ड सेल इलेक्ट्रोड का, उसके रिडक्शन में से ऑक्सीकरण वाला को घटाएंगे, ऐसे कर देंगे, सिंपल रिडक्शन आएगा। अगला क्वेश्चन हमारा ध्यान से देखिएगा, बहुत ही अच्छा अच्छा क्वेश्चन है। अब कॉन्सेप्ट का भी क्वेश्चन आएगा, न्यूमेरिकल भी अच्छे अच्छे लेके आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, के एन ओ थ्री के संतृप्त घोल का उपयोग नमक पुल बनाने। बेटा सॉल्ट ब्रिज क्या होता है, वो सॉल्ट ब्रिज जो होगा, सॉल्ट ब्रिज जिसको लवण सेतु कहा जाता है, ठीक है, इसमें जो लवण सेतु होते हैं वो लवण सेतु आपका यू शेप का होता है, उल्टा यू शेप का होता है, यानी ऐसा आपका आकृति होता है, इधर इलेक्ट्रोड हो गया, इधर आपके दो कंटेनर हो गए, और ऐसा आपको आकृति लवण सेतु का होता है ऐसा, ठीक है। और इसमें आपके इलेक्ट्रोलाइट्स यानी कुछ ऐसे सब्सटेंस डाले जाते हैं जो इससे न रिएक्ट करे ना इससे करे, और जिससे बना होता है जनरली एक ग्लास से बना होता है, ठीक है। अब ऐसे करके दोनों के बीच में सर्किट को कंप्लीट करता है। इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी जो होता है, ये जो सर्किट परिपथ है, ठीक है, इसको कंप्लीट करने का काम आपका सॉल्ट ब्रिज करता है। अब आपके पास क्वेश्चन क्या है कि saturated solution of potassium nitrate K N O three is use to make salt bridge, क्यों बनाया जाता है वो आपसे पूछा जा रहा है। तो बेटो दे-, देखो, इसीलिए बनाया जाता है कि के एन ओ थ्री जो होता है इस के एन ओ थ्री को आप अगर तोड़ेंगे, ध्यान से सुनिएगा हमारी बातों को, तब ये समझ में आएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। तो ये टूटेगा आपका के प्लस में और एन ओ थ्री माइनस में टूट जाएगा। अब देखिए के प्लस का और एन ओ थ्री माइनस का, तो सॉल्ट ब्रिज में के एन ओ थ्री को हम इसीलिए लेते हैं कि ये के एन ओ थ्री में जो के का वेलोसिटी होता है, इसका जो वेलोसिटी होता है और इसका जो वेलोसिटी होता है, यानी पोटेशियम आयन का वेलोसिटी और नाइट्रेट आयन का वेलोसिटी लगभग सेम होता है। दोनों का वेलोसिटी अगर सेम रहेगा, दोनों का वेलोसिटी सेम रहेगा तो इधर से इधर जाएगा तो दोनों यानी सेल रिएक्शन को या कंप्लीट सेल को न्यूट्रलाइज करने में, न्यूट्रलाइज करने में क्या होगा, मदद मिलेगा और एक ही साथ आसानी से न्यूट्रलाइज हो जाएगा। अगर दोनों का वेलोसिटी अलग-अलग होता है तो न्यूट्रलाइजेशन आसानी से नहीं होगा, तो एक तरफ ज्यादा लग जाएगा, एक तरफ ज्यादा चार्ज रह जाएगा, यानी एक तरफ चार्जेबल मटेरियल रहेगा, एक तरफ डिस्चार्जेबल मटेरियल रहेगा, तो वहां पर एक अपोजिंग फोर्स का निर्माण होगा और जिससे इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी नहीं होने लगेगा, और उसका कारण ये होगा कि इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो ही सर्किट में नहीं हो पाएगा, तो वो किसी काम का नहीं रह जाएगा। तो अच्छा जो आपका सॉल्ट ब्रिज में जो केमिकल्स इस्तेमाल किए जाएंगे, जिसको अच्छे सॉल्ट ब्रिज बोलेंगे, उसमें आपको वैसे लवण को डाला जाता है जिसका दोनों का दोनों आयन या तो पॉजिटिव हो या तो निगेटिव हो, दोनों आयंस का जो मोबिलिटी होता है, जो उसका वेलोसिटी होता है, गमनशीलता होता है, मूव करने की जो कैपेसिटी होती है, वो दोनों समान होना चाहिए। क्या होना चाहिए? समान होना चाहिए। ये क्वालिटी होनी चाहिए ताकि वो काम बेहतर ढंग से कर सके। तो आपका ऑप्शन क्या है? Velocity of both K plus and N O three, यानी के प्लस और एन ओ थ्री माइनस जो होगा दोनों का लगभग सेम होना चाहिए। सेम होगा तब सही होगा, अदरवाइज सही नहीं हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है? इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है। इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में बेटा ध्यान से देखिएगा, ये इलेक्ट्रोलाइटिक सेल क्या होता है? इलेक्ट्रोलाइटिक सेल जो आपका दिया गया है, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल किसको कहते हैं? एक ऐसा सेल जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में चेंज करे। क्या करता है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी, यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो होगा, वैद्युत ऊर्जा जो होंगे, उसको किस में चेंज करेगा? Converts chemical energy, converts chemical energy किसमें? केमिकल एनर्जी में चेंज कर देगा। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि जो वैद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में चेंज करता है उसी को इलेक्ट्रोलाइटिक सेल कहा जाता है। उसको क्या कहा जाता है? इलेक्ट्रोलाइटिक सेल कहा जाता है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में चेंज करने वाला जो सेल होता है उसी को इलेक्ट्रोलाइटिक सेल कहते हैं। अब कहता है कि इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो होगा, तो बेटा ध्यान से सुनेगा हमारी बातों को, यहां पर बड़ी कंफ्यूजिंग पॉइंट है, बहुत बेहतरीन कंफ्यूजिंग पॉइंट है। अब देखिएगा इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट जो होगा, इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट वो आपको कैथोड से एनोड के तरफ भी होगा, कैथोड से एनोड की तरफ भी होगा। इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट यानी इलेक्ट्रॉन कैथोड से इलेक्ट्रॉन की ओर भी गमन करेगा, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो आपको एनोड से कैथोड की ओर भी जाएगा, एनोड से कैथोड की ओर भी जाएगा, ठीक है, कैथोड की ओर भी जाएगा। अब बड़ा कंफ्यूजिंग बात है भाई, इलेक्ट्रॉन कैथोड से एनोड की ओर भी और एनोड से कैथोड की ओर भी जा रहा है, तो दोनों में बेटा अंतर है। कैथोड से एनोड की ओर तब जाएगा जब इंटरनल सप्लाई होगा, तो यहां पर कब होगा? जब इंटरनल सप्लाई होगा तब, यानी जब आंतरिक सप्लाई होंगे, अंदर से सप्लाई किया जाएगा, तब आपका मूवमेंट कैथोड से एनोड की ओर होगा। और जब बाहर से सप्लाई किया जाएगा, एक्सटर्नल सप्लाई होगा, ठीक है, जब बाहर से सप्लाई किए जाएंगे तब आपके कहां से कहां जाएंगे? तो बाहर से जब इलेक्ट्रॉन को इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में सप्लाई किया जाता है तो इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट एनोड से कैथोड की ओर होता है, ठीक है। और जब अंदर से सप्लाई किया जाता है इलेक्ट्रॉन को तब उसका मूवमेंट कैथोड से एनोड की ओर होता है। इज इट क्लियर? बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था, बहुत इंपॉर्टेंट था, दोनों तरफ होता है, लेकिन इसका भी इंपॉर्टेंस कम नहीं होता है, इंटरनल और एक्सटर्नल का, ठीक है। तब जाके एनोड से कैथोड कब होगा? जब बाहर से आएगा इलेक्ट्रॉन, और जब अंदर से इलेक्ट्रॉन निकलेगा तब वहां पर कैथोड से एनोड की ओर होगा। तो अब आपके पास ऑप्शन क्या है? Cathode to anode through internal supply, यानी C is the correct option. ये दिखाई दे रहा है कि सही ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब क्या कहता है कि electrons flows from copper electrode. अब क्या कहता है कि विच ऑफ द फॉलोइंग, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है वो आपको बताना है। डेनियल सेल के लिए कौन सा स्टेटमेंट सही है वो आपको बताना है। तो डेनियल सेल क्या होता है पहले वो मैं आपको बताता हूं। डेनियल सेल बेटा इलेक्ट्रोकेमिकल सेल होता है, वैद्युत रासायनिक सेल डेनियल सेल होता है। इसमें कॉपर आपका कैथोड का काम करता है और जिंक आपका एनोड का काम करता है, और इसमें इलेक्ट्रॉन का गमन एनोड से कैथोड की ओर होता है। इलेक्ट्रॉन कहां से कहां तक जाता है? तो इलेक्ट्रॉन मूव्स या flows from, flows from anode to cathode, flows from anode to cathode, anode to cathode. Electron का फ्लो कहां से होगा? इलेक्ट्रॉन से कैथोड, यानी एनोड से कैथोड की ओर होगा। अब इसमें करंट का जो फ्लो होगा वो कैथोड से एनोड की ओर होगा, और करंट जो होगा यानी वैद्युत धारा वो फ्लो करेगा कहाँ? कैथोड से। इलेक्ट्रॉन का उल्टा डायरेक्शन करंट का होता है, तो कैथोड से एनोड की ओर आपका क्या फ्लो करेगा? तो करंट फ्लो करेगा। और सी यू टू प्लस का गमन जो होगा, यानी सी यू टू प्लस आपको मूव करके कॉपर पर, यानी कॉपर वाले इलेक्ट्रोड पर जाएगा और उसी पर जाके कोagulate हो जाता है और डिपॉजिट हो जाता है, तो कॉपर वाला रॉड दिन प्रतिदिन इलेक्ट्रोलाइसिस से मोटा होता चला जाता है, उसका मास बढ़ते चला जाता है। ये आपको समझ में आ गया होगा। तो ऑप्शन कौन सा होगा? Cations move towards copper electrode, बिल्कुल सही बात। सी यू टू प्लस जो है वो आपका मूव कर जाता है कहाँ? कॉपर इलेक्ट्रोड की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्या कहता है कि Z N two H plus Z N X plus X plus reaction utilizes this cell reaction addition of H two. हाँ, जैसे ही क्या कहता है कि ये आपका केमिकल रिएक्शन दिया है कि Zn जो है टू एच प्लस एक्वस के साथ मिलता है तो Zn two plus में बदलता है, H2 रिएक्शन में बदलता है। ये बिल्कुल सेम चीज है जैसे पहले हुआ करता था। अब कहता है कि एडिशन ऑफ, जैसे ही इसमें एच टू एस ओ फोर को मिला दिया जाता है, ठीक है, टू द कैथोड कंपार्टमेंट, यानी कैथोड, कैथोड जिधर रखा गया है उसमें एच टू एस ओ फोर को मिला देंगे। तो एच टू एस ओ फोर को मिलाते हैं बेटा इलेक्ट्रोलाइसिस के रेट को बढ़ाने के लिए, फाइव परसेंट उसको मिला दिए, एच सी एल को मिला दिए, के एन ओ थ्री को मिला दिए, ताकि उसमें आयंस का संख्या बढ़ सके। लिक्विड में इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो आयंस की मदद से होता है, तो एच टू एस ओ फोर आप अगर मिला दीजिएगा तब क्या कहानी होगा, तो तब आपका कहानी क्या हो जाएगा, तो डिक्रीज कर जाएगा यू का, ई का मान, और राइट के तरफ शिफ्ट कर जाएगा क्या, इंक्रीज, यानी ई का मान जो होगा वो आपका इंक्रीज कर जाएगा और इक्विलिब्रियम आपका शिफ्ट करने लगेगा कहाँ, दाहिने तरफ करने लगेगा। कहाँ दाहिने तरफ करने लगेगा, दाहिने तरफ इक्विलिब्रियम आपका शिफ्ट कर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एक, एक स्वतः स्फूर्त प्रक्रिया के लिए एजी का मान, यानी कोई भी केमिकल रिएक्शन आपका स्पॉन्टेनियस हो, किसी भी केमिकल रिएक्शन यानी केमिकल रिएक्शन आपको तेजी से संपन्न हो, उसके लिए आपको बेटा डेल जी का मान जो होगा वो ऑलवेज लेस देन जीरो होगा। के का मान जो आपका आएगा, जो आपका के का मान आएगा वो आपको ग्रेटर देन वन आएगा, ठीक है, ग्रेटर देन वन आएगा, और आपका जो ई का मान होगा वो आपका ग्रेटर देन जीरो होगा। ई का मान क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो, तो ई का मान ग्रेटर देन जीरो यानी पॉजिटिव आएगा, के का मान ग्रेटर देन वन, वन से बड़ा आएगा, और डेल जी का मान आपका जी से छोटा, यानी ये आपका निगेटिव आना चाहिए, ये आपका पॉजिटिव आना चाहिए, और ये भी आपका पॉजिटिव, या वन से बड़ा यानी वन से बड़ा वन से कुछ ज़्यादा होगा, तो कौन सा ऑप्शन होगा, A is the correct option, ठीक है। किसी भी केमिकल रिएक्शन के लिए गिब्स फ्री एनर्जी का मान, के का मान और इसका कैसे कैसे होना चाहिए वही पूछ रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि which of the following aqueous solution highest electrical conductivity किसका होगा, तो हाईएस्ट इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बेटा फ्लोरीन वाला का, फ्लोरीन डाइफ्लोरो एसिटिक एसिड का होगा। क्यों होगा, क्योंकि फ्लोरीन ग्रुप के पास निगेटिव इंडक्टिव प्रभाव जो होगा, यानी निगेटिव इंडक्टिव इफेक्ट जो होता है वो आपको बहुत ज्यादा होता है, उसके कारण क्या होता है, आयनाइजेशन बढ़ जाता है, और आयोनाइजेशन बढ़ेगा यानी तेजी से आयंस के फॉर्म में चेंज होंगे, और आयंस के फॉर्म में अगर तेजी से चेंज होगा इट मीन्स कि आपका सॉल्यूशन के अंदर आयंस ही इलेक्ट्रिक करंट को ढोने का काम करता है, तो तेजी से आयंस के फॉर्म में टूटेगा, आयंस का संख्या बढ़ेगा तो कंडक्टिविटी सॉल्यूशन के अंदर बढ़ जाएगा। तो किसका, तो डाइफ्लोरोएसिटिक एसिड का ज्यादा होगा। किसके कारण, क्योंकि ये आपका इसका निगेटिव इंडक्टिव इफेक्ट जो होता है बहुत ज्यादा होता है, जिसके कारण तेजी से आयोनाइजेशन में चेंज करता है और आयंस की संख्या बढ़ाकर कंडक्टिविटी को बढ़ा देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, सौर सेल में प्रयुक्त तत्व किसका होता है? तो सौर सेल में बेटा सेमीकंडक्टर यूज किया जाता है। किसका उपयोग होता है? सेमीकंडक्टर, सेमीकंडक्टर का उपयोग करते हैं। और ये सौर सेल में जो प्लेट होता है और जो सेल होते हैं, बैटरी और प्लेट और उस में जो वायर लगाया जाता है, वहां पर जो आप सौर सेल में, तो सौर सेल आपका क्या होता है कि सोलर रेडिएशन एनर्जी को, यानी सूर्य का यानी सन का जो रेडिएंट एनर्जी होता है, यानी सूर्य का जो विकिरण ऊर्जा होता है, सूर्य के सूर्य के विकिरण ऊर्जा को, विकिरण ऊर्जा को किसमें चेंज कर देता है? ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदल देता है, वैद्युत ऊर्जा में बदल देता है, ठीक है, बदल देता है। तो सोलर सेल क्या होता है? एक ऐसा सेल जो सन के रेडिएंट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है, और इसमें जनरली हम लोग सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल करते हैं। और प्लेट के बीच में और बैटरी के बीच में जो वायर होता है उसमें हम कम रेसिस्टिव रेसिस्टिविटी वाले वायर लेते हैं जिसका प्रतिरोधक कम हो, तो सिल्वर वायर का इस्तेमाल करेंगे, यानी चांदी के तार का इस्तेमाल करेंगे। प्लेट और जो आपका सोलर सेल है उसके बीच में जो वायरिंग किया हुआ रहता है जिस तार से, उसमें चांदी का तार इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉनिक पर फ्यूज सोडियम क्लोराइड कैथोड पर देता है, तो फ्यूज सोडियम क्लोराइड है तो अब NaCl है, तो NaCl को तोड़िएगा तो क्या आएगा, Na प्लस और Cl माइनस आएगा। तो कैथोड पर बेटा रिडक्शन होगा, कैथोड पर क्या होगा, रिडक्शन होगा। अभी एक वर्ड बताए थे, कैथोड पर अवकरण होता है, तो यहाँ पर Na प्लस क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन को लेकर किस में चेंज कर जाएगा, Na में चेंज कर जाएगा। किस में चेंज कर जाएगा, Na में। और यहाँ पर अवकरण की क्रिया होगी और ये कहानी किस पर होगा, कैथोड पर। तो कैथोड पर क्या मिलेगा, सोडियम मिलेगा। बिल्कुल सिंपल था, बहुत आसान क्वेश्चन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, जब कोई इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित आयनों के रिक्त स्थान पर जाके, यानी क्या कहता है कि कहीं से कोई आपका, जैसे मान लीजिए कि आपका कोई बॉडी है, कोई क्रिस्टल दिया हुआ है, इसमें बहुत सारे छोटे छोटे लैटिस है, ठीक है, ऐसे ऐसे, और यहाँ से कोई लैटिस ऐसा होता है कि यहाँ से उठ के यहाँ आ गया, ठीक है, तो यहाँ से उठ के जब यहाँ आएगा तो ये स्थान आपका खाली हो जाएगा, ये स्थान खाली हो गया और यहाँ पर निगेटिव चार्ज आ गया, निगेटिव चार्ज यहाँ पर आके आ जाता है। तो निगेटिव चार्ज जो यहाँ पर बाहर से आ रहा है, जो निगेटिव चार्ज यहाँ पर आपको जनरेट कर रहा है, बाहर से आ रहा है, इसी पॉइंट को हम लोग एफ सेंटर कहते हैं, एफ सेंटर इसी को कहा जाता है, ठीक है। और ये जो दोष होता है तो इसमें दोष कौन सा होता है, तो फ्रैंकल दोष होता है। कैसा दोष होता है, फ्रैंकल डिफेक्ट होता है। और ये कैसे दोष है, तो नॉन स्टोइचियोमेट्री दोष है, नॉन स्टोइचियोमेट्री दोष है। इसमें पॉजिटिव चार्ज निगेटिव चार्ज के स्टोइचियोमेट्रिक दोष है, ठीक है।
स्टोइचियोमेट्रिक डिफेक्ट है और इसमें positive number of positive charge negative charge के बराबर नहीं होता है। तो कौन सा दोष होगा? तो फ्रैंकल डिफेक्ट होगा। और इसको बेहतर तरीका से समझना है तो वो आपका कहाँ पढ़ना है? फ्रैंकल दोष सॉलिड में मैंने पढ़ाया है उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? तनु के विद्युत तनु के विद्युत अपघटन में H two S O four anode पर क्या प्रकाशित करेगा? तो H two S O four anode पर क्या प्रभावित करेगा? तो बेटा O2 को करेगा। किसको करेगा? O2 को करेगा। कैसे? तो फोर ओ एच माइनस आपका टूट जाएगा O2 में, टू एच टू ओ में, और फोर इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर हो जाएंगे। ये पहले भी तुम लोग को बता चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एल्युमिनियम के जलीय घोल में 9.65 एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित करके मिलीमोल एल्युमिनियम धातु जमा करने में लगने वाला समय क्या होगा? समय क्या होगा? तो ये आपको निकालना है। तो आपको निकालना होगा, फॉर्मूला लगाना होगा किसका? तो Q बराबर I T का, Q बराबर I T का। तो पहले एल्युमिनियम है, तो एल्युमिनियम का बेटा कहानी पहले देख लो, उसके बाद समझ में आएगा। तो एल्युमिनियम में क्या होगा कि ए एल थ्री प्लस तीन इलेक्ट्रॉन लेकर एल्युमिनियम में चेंज करेगा। नो डाउट कि आप यहाँ तक नहीं समझ में आ रहा होगा आपको, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा कि एक मोल, ये एक है, ये एक है, यानी तीन मोल इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है, तब आपका एक मोल एल्युमिनियम आपका बाहर निकलता है। तीन मोल में एक मोल एल्युमिनियम आपका बाहर निकलता है, ठीक है। तो एक मोल निकालने के लिए कितने चार्ज चाहिए? तो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, एक मोल निकालने के लिए कितने चार्ज चाहिए? तो तीन मोल इलेक्ट्रॉन आपका, एक मोल एल्युमिनियम निकालने के लिए चार्ज कितना चाहिए? तो तीन मोल इलेक्ट्रॉन आपका चार्ज चाहिए। तो एक मोल इलेक्ट्रॉन एक फैराडे, यानी three into nine six five double zero coulomb चाहिए। अब क्या दिया हुआ है? तो मिली मोल दिया हुआ है, मिली मोल। तो एक मिली मोल जब निकालिएगा, मिली मोल जब निकालिएगा एल्युमिनियम, तो वो किसके बराबर हो जाएगा? तो three into nine six five double zero गुने ten to the power minus three coulomb के बराबर आएगा। और इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका तीन शून्य इधर चला जाएगा, और सॉल्व करने के बाद आपका आ क्या जाएगा? तो थ्री इंटू सॉल्व कीजिएगा तो three into nine six point five coulomb आ जाएगा, ठीक है, ये आ जाएगा। अब आपको टाइम पूछ रहा है तो Q बराबर क्या होता है? I T होता है। तो T बराबर क्या हो जाएगा? तो Q, T बराबर Q बाई I हो जाएगा। Q आपको कितना आया? तो three into nine six point five upon ये आपका चार्ज I कितना दिया हुआ है? तो I आपका दिया हुआ है नाइन पॉइंट सिक्स फाइव। अब इसको डेसिमल उड़ाओ, दो पर दो सुनना, इसको उड़ाओ एगो सुनना, ये आपका इससे कट गया, कट गया, दस बार में आ गया, यानी कितना समय लगेगा बेटा? तीस सेकेंड का। कितना समय लगा? तो तीस सेकेंड का समय लगेगा, ठीक है। बहुत ही अच्छा और बहुत खूबसूरत क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन, फैराडे का इलेक्ट्रोलाइसिस का दूसरा नियम संबंधित है। पहले ही बताएं, बिल्कुल पहले एक क्वेश्चन था इक्विवेलेंट प्लेट से, एम वन बटा एम टू बराबर ई वन बटा ई टू।
पाँच, जब क्या कहता है, जब पाँच घंटे में पिघले हुए धातु के नमक में टू एम्पियर धारा, टू एम्पियर धारा यानी इतना धारा को प्रवाहित करवाया जाता है तो बाईस दशमलव दो ग्राम धातु जमा हो जाती है। धातु की ऑक्सीकरण संख्या क्या होगी, यही आपको पूछा जा रहा है। तो बेटा इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, W बराबर I T E बट्टा एफ के बराबर होता है, ठीक है। अब यहाँ से आपको निकालना क्या है, तो ई निकाल लीजिए, इक्विवेलेंट वेट निकाल लीजिए। इक्विवेलेंट वेट पता चल गया और इसमें आपका एटॉमिक वेट दिया हुआ है, इक्विवेलेंट वेट से बाद भाग दे दीजिएगा तो आपका जो पूछ रहा है ऑक्सीडेशन नंबर वो निकल जाएगा। तो ई बराबर आपका क्या हो जाएगा, तो W गुने एफ, कंप्लीट वर्क करना है, और नीचे आ जाएगा आई और टी आ जाएगा। तो W आपका वन कंप्लीट वर्क, ये nine six five double zero coulomb, camp current कितना दिया हुआ है दो एम्पियर, और टाइम आपको कितना लग रहा है पाँच घंटा, तो पाँच घंटा को मिनट में और मिनट को सेकंड में आप चेंज कर दीजिए, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व करेंगे, इस सारे को आप जब सॉल्व करेंगे तो आपका वैल्यू 59.5 के करीब आ जाएगा, ठीक है। आप इसको सॉल्व करेंगे तो 59.5 आएगा, ठीक है। ये ई आ गया। अब आपको पूछ क्या रहा है, तो ऑक्सीडेशन नंबर, तो ऑक्सीडेशन नंबर जो होगा वो कहाँ से निकलेगा, तो इक्विवेलेंट वेट से। इक्विवेलेंट मास निकाल लीजिए, तो ऑक्सीडेशन नंबर बराबर आपका क्या आ जाएगा, वो डायरेक्ट हम निकाल देते हैं, आप लोग घबराइए नहीं, हम डायरेक्ट निकालते हैं। अब आपको ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है तो डायरेक्ट आप निकालिए ऑक्सीडेशन नंबर बराबर क्या हो जाएगा, तो मोलर मास या एटॉमिक मास, यहाँ एटम है तो एटॉमिक मास डालो, एटॉमिक मास अब बट्टा कौन सा मास, एटॉमिक मास अब बट्टा इक्विवेलेंट मास, इक्विवेलेंट मास, तो इक्विवेलेंट मास एटॉमिक मास एक सतहत्तर दिया हुआ है और इक्विवेलेंट मास कितना आया है तो 59.3 आया है, लगभग ये आपको 3 के बराबर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 3 के बराबर। This is your answer, this is your answer. Next question देखिएगा, क्या कहता है कि मोलर और ionic, molar and ionic conductivity of bivalent electrolyte दिया हुआ है, ठीक है। तो इसमें आपका कॉलरॉस का नियम लग जाएगा। क्या लग जाएगा, कॉलरॉस का लॉ लग जाएगा। कॉलरॉस लॉ क्या कहता है कि इनफाइनाइट डाइल्यूशन पर, ठीक है, इनफाइनाइट डाइल्यूशन पर जब वैल्यू निकालिएगा तो आपका दोनों के मैथमेटिकल सम के बराबर आ जाता है। तो अकॉर्डिंग टू कॉलरॉस लॉ, ठीक है, जो इनफाइनाइट डाइल्यूटन, डाइल्यूशन पर आपका वैल्यू आएगा म्यू आपका इनफाइनाइट डाइल्यूशन पर जो आएगा वो किसके बराबर आएगा, तो आपके पास आयनिक फॉर्म में मोलर वाला का आप प्लस आपका आयन वाला का, ठीक है। तो ये एक आपका ये और प्लस आपका ये दोनों का। अब दोनों के वैल्यू को क्या कीजिए, डाल दीजिए ए प्लस बी माइनस जो भी है, अगर मान लो, मान लेते हैं ए बी मान लेते हैं तो ये ए प्लस मान लो, ये बी माइनस मान लो, ए का वैल्यू कितना दिया हुआ है 57 और बी का वैल्यू कितना दिया हुआ है 73, दोनों को जोड़ दो तो 130 के करीब आएगा, 130 एस सी एम स्क्वायर पर मोल के बराबर आ जाएगा। तो ये आपका बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा जो लेक्चर था वो आपका लास्ट किया, बहुत ही ज़बरदस्त था। मैं तो बहुत खुश हूँ, बहुत अच्छा तरीका से मैंने पढ़ाया है। आप लोग भी अगर पढ़े हैं, समझ में आया है, लाइक सब्सक्राइब करते रहिए, ठीक है, और मन लगा के ध्यान से पढ़ेगा, कहीं कोई दिक्कत होगा तो हमसे कांटेक्ट करेगा। Best of luck, thank you, wait for the next lecture.